पहला कोस्चन है हिंदी वर्ड माला में उस बेंजन कौन से हैं? A, B, C, D इसका सही जवाब A दूसरा कोस्चन आपके सामने है हिंदी के जिन वर्डों का उचारण करते समय के वल्षराव प्रियोग किया जाए उन वर्डों को कहते हैं A, B, C, D इसका सही जवाब A तीसरा कोस्चन आपके सामने है यारल वर्डों को कहते हैं आपके पास ओप्शन है A, B, C, D इसका सही जवाब B है चौता कोस्चन आपके सामने निमलिखित में से ओस्ट धनी है इसका ओप्शन है A, B, C, D इसका सही जवाब D पाच्वा कोस्चन वाल्फ को हिंदी में कहते हैं इसका ओप्शन है A, B, C, D इसका सही जवाब C चट्वा कोस्चन है जिन सब्दों के निमें A आता है उन्हें क्या कहते हैं ओप्शन है A, B, C, D इसका सही जवाब D साथ वा कोस्चन कौन स्वर नहीं है A, ओप्शन A, B, C, D इसका सही जवाब D आत्मा कोस्चन निमें निल्खित में से कौन सा वर्ड गोस है इसका ओप्शन है A, B, C, D इसका सही जवाब C भासा की सबसे छोटी कारी किसे कहते हैं? नहीं कोस्चन इसका ओप्शन है A, B, C, D इसका सही जवाब है B दस्वा कोस्चन वर्ड माला किसे कहते हैं? इसका ओप्शन है A, B, C, D इसका सही जवाब D ग्यार्वा कोस्चन इम लिखित में से कंठे धनियों कौन 1C है? इसका ओप्शन है A, B, C, D इसका सही जवाब A बार्वा कोस्चन है इम लिखित में से उच्चारण अस्थान के आधार पर मुर्धन्य व्याजन बताए इसका सही जवाब C ग्यार्वा कोस्चन इम लिखित में से अलफा प्राण वर्ड कौन से है? इसका ओप्शन है A, B, C, D इसका सही जवाब इसका ओप्शन है इसका सही जवाब इसका ओप्शन है निम लिखित में से एक वर्ड विंजन नहीं है? इसका ओप्शन है A, B, C, D इसका सही जवाब इसका ओप्शन है इसका सही जवाब है इसका ओप्शन है इसका सही जवाब है इसका ओप्शन है इसका सही जवाब है इसका ओप्शन है इसका ओप्शन है A, B, C, D इसका सही जवाब है